जंगल में आज बबबर नाम का सेर अपना सिकार इस पेड़ के नीचे छोड़ कर पानी पिने गया था जिसे देख हाइना का जुंड मोके का फाइदा उठाने वहाँ पर पहुँच गया और सेर के सिकार को विए सभी खाने लगे कुछ देर बाद सेर को इसकी भनक लगते ही वो गुस्से से दोड़ कर आया और सुकू नाम के हाइना को धर दबोचा और बाकी सभी वहाँ से भाग गये इतने में सुकू बोल उठा सेर भाईया गलती हो गई छोड़ दो प्लीज तबी सेर बोलता है मेरे सिकार का जितना मास तुम लोगों ने खाया है उतना मास मैं सिर्फ तुम्हारे सरीर को नोच कर वसूल करूंगा सुकू हाइना को सेर के चुंगल में देख उसके सारे साती उसे बचाने वापस आ जाते हैं और सेर को चारों तरब से नोचने लगे जिस बज़े से सेर हाइना को छोड़ देता है और इस तरह आज सुकू हाइना की जान बच गई